हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? Welcome back to the channel. मेरा नाम है Abdul और आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से अपडेट। यहाँ पे Final year eligible है, कौन सी पोस्ट है, क्या eligibility criteria है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, सब कुछ आपको मैं डिटेल में बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर से देखना। और अगर आप पहली बार इस चैनल पर आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस करना अगर आपको career guidance and latest job updates की वीडियोस चाहिए। इसी के साथ आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने के साथ साथ वीडियो को लाइक जरूर से कर देना और अपने दोस्तों को ये वीडियो शेयर करना जिनका ड्रीम हो माइक्रोसॉफ्ट में काम करने का, शायद उनको ये वीडियो से हेल्प मिल जाए। लाइक का टारगेट रखते हैं टेन थाउजेंड लाइक्स। नाउ बात करते हैं कौन सी पोस्ट है यहाँ पे। तो जब हमने यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट को देखा तो हमें यहाँ पे आपके काम की जो पोस्ट दिखी है, जिसमें सबसे पहली जो है रिसर्च Intern की पोस्ट है, लेकिन इसको यहाँ पे कम मत समझना, बहुत ही बढ़िया पोस्ट है। उसके बाद यहाँ पे Industry manager की पोस्ट है, उसके बाद यहाँ पे सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट इंजीनियर की पोस्ट है। नाउ आगे बढ़ने से पहले आपके साथ कुछ शेयर करना चाहूंगा। coding ninjas का तो नाम आपने सुना ही होगा। ये one of the largest coding educational company है जिसने अभी तक फिफ्टी थाउजेंड प्लस स्टूडेंट्स को ट्रेन किया हुआ है। यहां पे आपको बेसिक से एडवांस लेवल तक के कोर्सेज मिल जाएंगे जिसमें Java, C plus plus, Android development, machine learning, data science जैसे कोर्सेज अवेलेबल है। coding ninjas पे आपको एक्सेप्शनल कंटेंट मिल जाएगा जिसको एक्सपर्ट्स ने डिजाइन किया हुआ है, जो आईआईटी स्टैनफोर्ड जैसी यूनिवर्सिटीज से बिलोंग करते हैं एंड ऑलरेडी वो अमेजॉन एंड फेसबुक जैसी कंपनी में काम कर चुका है। यहाँ पे थाउजेंड प्रैक्टिस क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे जो गूगल, अमेजॉन, फेसबुक जैसे इंटरव्यूज में ऑलरेडी पूछे गए हैं। साथ ही साथ आपको यहाँ पे one to one doubt resolving support मिल जाएगा। और अगर हम रेटिंग की बात करें तो फोर पॉइंट नाइन स्टार की यहाँ पे आपको रेटिंग देखने को मिलेगी, आप चेक कर सकते हो गूगल एंड फेसबुक पे। यहाँ पे अगर कोर्सेज की बात करें तो ये बहुत ही अच्छे से स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट में इन्होंने बनाए हुए हैं और अगर आप एक कॉलेज स्टूडेंट हो और सही तरीके से हार्डवर्क एंड एफर्ट लगाते हो तो ये कोर्सेज इनफ है किसी भी टेक जॉब को क्रैक करने के लिए। नाउ आपके पास मौका है हंड्रेड परसेंटेज scholarship पाने का coding ninjas के कोर्सेज पे। यहाँ पे आपको देनी रहेगी scholarship test जो कि होने वाली है छब्बीस अप्रैल को एंड सत्ताईस अप्रैल को। छब्बीस अप्रैल को यहाँ पे होने वाली है फाउंडेशन कोर्स की टेस्ट रात को नौ बजे साठ मिनट्स की टेस्ट रहेगी और सत्ताईस अप्रैल की जो टेस्ट है वो एडवांस कोर्सेज की टेस्ट रहेगी। यहाँ पे भी सेम टाइम है नौ बजे का, साठ मिनट्स की टेस्ट रहेगी और रजिस्ट्रेशन चार्ज सिर्फ और सिर्फ नाइंटी नाइन रुपीज है। अगर आप इसमें अच्छे से पार्टिसिपेट करते हो तो आपको यहाँ पे मौका मिल सकता है हंड्रेड परसेंटेज scholarship पाने का coding ninjas के कोर्सेज पे, और हर किसी को रुपीज फाइव हंड्रेड की scholarship तो मिल ही जाएगी। साथ ही साथ आपको यहाँ पे इंटर्नशिप ट्रेनिंग का सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सारे लिंक्स मिल जाएगी। अगर आप रजिस्टर करना चाहते हो तो जल्दी से चेक कर लेना, टाइम बहुत कम है और मौका बहुत ही बढ़िया है। नाउ सबसे पहले रिसर्च Intern की जो पोस्ट है उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे Final year वाले अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप अभी अपनी पढ़ाई कर रहे हो, कॉलेज में हो, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो eligibility criteria क्या है, इन्होंने कहा है कि अगर आप डॉक्टरल में हो तब भी आप अप्लाई कर सकते हो, मास्टर्स वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, इवन अगर आप अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम में हो, मतलब अभी आपका ग्रेजुएशन चल रहा है तब भी आप अप्लाई कर सकते हो। इवन रीसेंट ग्रेजुएट भी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने कहा है कि आपको रिज्यूमे अटैच करना होगा, साथ ही साथ तीन रिकमेंडेशन के लेटर्स चाहिए होंगे। अब ये जो लेटर्स है वो कहां से लाओगे, क्लियरली इन्होंने लिखा हुआ है while applying for this job, और उसके अंदर ईमेल आईडी, नंबर और सारी डिटेल्स होनी चाहिए। सो ये लेटर्स लाओगे कहां से? ये आपके एचओडी कॉलेज के होंगे, वो आपके लिए साइन कर सकते हैं और आप उनका कॉन्टैक्ट नंबर प्रोवाइड कर सकते हो, उनके पास से लेटर साइन करवा सकते हो। आपके जो प्रोजेक्ट आपका जो चल रहा था उस टाइम पे जो आपके जो गाइड रहे होंगे उनके पास से ये रिकमेंडेशन लेटर आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ आपका कोई एक्सटर्नल फैकल्टी है जिनसे आपने बाहर से ट्रेनिंग ली हुई है, ऐसा कोई आपका मेंटोर है, उससे आप यहाँ पे रिकमेंडेशन ले सकते हो। ऐसे आपको यहाँ पे तीन लेटर्स चाहिए होंगे जब आप इस जॉब के लिए अप्लाई करते हो। नाउ ये जो रिसर्च इंटर्न की पोस्ट है वो फुल टाइम परमानेंट नहीं है, ये इंटर्नशिप की रहेगी, मतलब कि टेम्परेरी होगी, लेकिन इसकी वैल्यू रहेगी। अगर आप इसको कंप्लीट करते हो तो कहीं और जाके आप दिखाओगे तो इसकी एक वैल्यू रहती है। अगर हम स्टाइपेंड या सैलरी की बात करें तो वो आपको यहाँ पे बहुत ही अच्छा मिल जाएगा। एक डिसेंट स्टाइपेंड आप यहाँ पे बोल सकते हो, थर्टी से फोर्टी थाउजेंड पर मंथ आपको मिल जाएगा। ये चीज ऑफिशियल वेबसाइट पे नहीं लिखी है, लेकिन थर्ड पार्टी वेबसाइट पे जिन्होंने इंटर्नशिप की हुई है उन्होंने यहाँ पे बताया हुआ है, उन्होंने फोर्टी थाउजेंड प्लस ही लिखा है, लेकिन मैं आपको यहाँ पे सिचुएशन और यहाँ पे बहुत सारी कंडीशन है उसको देखते हुए बता रहा हूं, तो ये मिनिमम थर्टी से फोर्टी थाउजेंड तक का आपको पर मंथ का स्टाइपेंड मिल जाएगा। एक ही प्रॉब्लम है, टेम्पररी जॉब है, लेकिन एक बार इसको कंप्लीट करते हो, बाद में इसको रिज्यूमे में आप जब अटैच करोगे, कहीं और जाके इंटरव्यू दोगे तो ये आपकी रिज्यूमे का वेट बढ़ा देगा। सो, इसकी एक अलग ही इंपॉर्टेंस है, एक बड़ी एमएनसी कंपनी में आपको इंटर्नशिप का मौका यहाँ पे मिल रहा है। नाउ सेकंड पोस्ट है Industry manager की, जो कि यहाँ पे फुल टाइम जॉब रहेगी। इसको यहाँ पे पोस्ट किया अप्रैल नाइनटीन्थ को, मतलब कि रिसेंटली पोस्ट की हुई है। यहाँ पे इन्होंने बैचलर्स डिग्री मांगा हुआ है और बहुत ही अच्छा रहेगा अगर आप BBA या फिर MBA इन बैकग्राउंड से बिलोंग करते हो, मतलब कि बिजनेस बैकग्राउंड से अगर आप बिलोंग करते हो तो बहुत ही अच्छी बात है। अगर यहाँ पे बात करें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो एक लास्ट लाइन आपको मैं बता देता हूं, वहां पे लिखा हुआ है बैचलर्स डिग्री और इक्विवेलेंट वर्क एक्सपीरियंस, मतलब कि अगर आपके पास बैचलर्स डिग्री नहीं है लेकिन अगर आपके पास काम करने का एक्सपीरियंस है तो आप अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पे बैचलर्स डिग्री के ऊपर इतना वेट इन्होंने नहीं डाला हुआ है, लेकिन ऑब्वियसली आपके पास अगर बैचलर्स डिग्री होगी तो ये बहुत ही अच्छी तरीके से आपको यहाँ पे जो है वेट डालेगी शॉर्टलिस्ट होने में। यहाँ पे अगर बात करते हैं तो एक्सपीरियंस ईयर्स में नहीं मांगा हुआ है, लेकिन आपका काम का एक्सपीरियंस होना चाहिए, जो आप शायद अपने इंटर्नशिप या कॉलेज के टाइम पे अगर आपने कोई प्रोजेक्ट किया हो उसमें अगर आपने कुछ किया हो तो वो आप मेंशन कर सकते हो। ईयर्स में एक्सपीरियंस नहीं है, ये एक अच्छी बात है। सो, अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हो तो ये भी एक पोस्ट है, रिसेंटली पोस्ट की हुई है, तो आप चेक कर सकते हो, ऑफिशियल वेबसाइट से डायरेक्टली अप्लाई कर पाओगे। यहाँ पे रिकमेंडेशन लेटर्स नहीं मांगे हुए, डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट इंजीनियर की पोस्ट है, इसको मैं पहले इसलिए डिस्कस नहीं किया क्योंकि ये जो है एक्सपीरियंस वाली पोस्ट है, मुझे थोड़ी सही लगी। अप्रैल फोर्टीन रिसेंटली यहाँ पे पोस्ट की हुई है, मैंने सोचा कि डिस्कस कर ही रहा हूँ सारी पोस्ट तो ये भी डिस्कस कर लेता हूँ। यहाँ पे इन्होंने दो साल का यहाँ पे मिनिमम एक्सपीरियंस मांगा हुआ है। अब यहाँ पे अगेन सेम चीज है, सीएस डिग्री और इक्विवेलेंट एक्सपीरियंस। ये जो कंपनीज होती है ना, बड़ी कंपनी, उसमें एक खास बात ये होती है कि इनका जो वर्क एक्सपीरियंस अगर आपके पास है लेकिन डिग्री नहीं है तब भी ये आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। सो ये बहुत अच्छी बात है। अगर आपने कोई ऐसा एक्सक्लूसिव प्रोजेक्ट किया हुआ है तो आप बता सकते हो, इवन आप अप्लाई तो कर ही सकते हो, तो चेक कर लेना। दो साल का मिनिमम एक्सपीरियंस है, अगर आपने दो साल का कहीं पे जॉब किया हुआ है कंप्यूटर साइंस की डिग्री के बाद तो आप यहाँ पे इसमें अप्लाई कर सकते हो। जो भी नॉलेज वगैरह है वो इन्होंने लिख दिया हुआ है, जिसका छोटा सा स्क्रीनशॉट मैं आपको यहाँ पे डिस्प्ले कर दूंगा। क्वालिफिकेशन में ये चीज लिखी हुई है। उसके बाद यहाँ पे Software engineer की एक और पोस्ट है जो कि अप्रैल में ही पोस्ट की गई है, माइक्रोसॉफ्ट डायनामिक्स 365, जिसके अंदर अगेन सीएस डिग्री मांगी हुई है, दो से चार साल का एक्सपीरियंस है। उसके बाद यहाँ पे software engineer to Linux distribution, again यहाँ पे अप्रैल में रिसेंटली इसको पोस्ट किया हुआ है नाइनटीन्थ अप्रैल को, आप चेक कर सकते हो। यहाँ पे थ्री प्लस ईयर्स का एक्सपीरियंस है। ना मैं जानता हूं एक्सपीरियंस वाली पोस्ट हम डिस्कस नहीं करते, लेकिन मैंने सोचा कि सारी चीजें एक फ्रेशर Final year सबके लिए डिस्कस कर रहा हूं, तो इस वीडियो में ये चीज को भी इंक्लूड कर सकता हूं। अगर आप यहाँ पे एक्सपीरियंस कैंडिडेट हो तो आपको यहाँ पे ये बहुत हेल्प करने वाली है, और अगर आप यहाँ पे एक्सपीरियंस कैंडिडेट नहीं हो, फ्रेशर हो, तो आपके काम की पोस्ट मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं, तो आप उसमें अप्लाई कर सकते हो। सो ये थी माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से पांच पोस्ट जो कि रिसेंटली पोस्ट की गई है और आप अप्लाई कर सकते हो। रिसर्च Intern की पोस्ट बहुत अच्छी है, Industry manager की भी पोस्ट बहुत अच्छी है, आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। बाकी एक्सपीरियंस वाली है तो अगर आपका कोई दोस्त जिसके पास एक्सपीरियंस है उसको बताओ, वो शायद अप्लाई करेगा तो उसका सिलेक्शन हो जाएगा। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप में से कोई अप्लाई कर रहा है तो मुझे कमेंट करके जरूर से बताना, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना, क्योंकि आपको इस चैनल पे latest job updates and career guidance के रिलेटेड वीडियोस मिल जाएगी। इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जॉब अपडेट में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।